हलो फ्रेंड्स आज मैं आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ 6-7 मन्थ बीबी फूट चार्ट जैसे हमारा बीबी 5 मन्थ का कम्पलीट हो जाता है हमारे मैंड में ये क्योशन आने ही लग जाता है उसे किस टाइम पे दे कितने क्वांटिटी में दे हमें उससे क्या-क्या दे सकते हैं हम उसे क्या-क्या नहीं दे सकते हैं आज में आप लोगों के साथ इस वीडियो में इन सभी कॉशन का आंसर जो मौस्टली मौमीज की प्राबलम होती है उनका solution यहां share करने जा रही हूँ Next question जो हमारी mind में आता है वो यह आता है कि हम baby को solid देना कब start करें Generally solid देने के लिए 6 month बोला जाता है 6 month के बाद हमें baby को solid देना ही होता है अगर हम old late करें तो हमारी baby की growth को affect कर सकती है पर कुछ बच्चे ऐसे भी होते जिनका development and growth 6 month से पहले ही हो जाती है तो ऐसे केस में हम बच्चों को solid पहले भी दे सकते हैं Before 6 month कोई problem नहीं है अगर आप अपने baby को 6 month से पहले भी solid इंट्रोड्यूश करवा रहे होता है बस वो baby आपका ready होना चाहिए अगर आपका baby food में interest रो कह रहा है कि वो food के लिए ready है तो आप उसे दीजिए कोई भी problem नहीं है इसलिए बोला जाता है कि solid देने का कोई right time नहीं होता है यह आपकी baby की growth and development पही depend करता है कि आपका baby कब ready है आप परशान मत वीजी अगर आपका baby 5 month में ready नहीं है तो आप 6 month से start कर दीजिए बट 6 month से ज़्यादा लिट मत कीजिए क्योंकि वो last time होता है हमें देना start करना ही करना पड़ता है 6 month पे next day जो हमारे mind में आती है वो यह आती है कि हम बच्चों के लिए जो food बना रहे है वो कैसा बनाएं कि हमारा baby उसे खा सके तो आप जब भी अपने baby के लिए food ready करो तो उसे उतना ही पतला बनाओ जितना दूद होता है क्योंकि वो अभी तक milk ले रहा होता है तो milk को वो इजी लेना जानता है बट अगर हमने गलती से हमारे baby का जो खाना दे रहे हैं तो उसे ठिक बना दिया आने कि टाइट बना दिया जैसा हम खाते है तो उसे वो लेना भी नहीं जानता अगर उसने वो ले भी लिया तो हो सकता है उसके पीट में दर्द हो जाए और उसे वो डाइजेशन में भी बहुत जारा टाइम लगीगा अगर आप जब भी प्योरी बनाओ तो यह दहान रखो कि आप उसे चाई के छन्नी से भी चानो तो निकल सके उसे बीबी बहुत इजीली ले लेगा और वो इजीली डाइजेश्ट भी हो जाएगी बीबी को उसे डाइजेशन में भी कोई प्रॉबलम नहीं होगी और उस प्योरी के अंदर किसी भी टाइप के कोई भी चंक नहीं होने चाहिए यान के गुटले वगर वो एक्टम प्लेन प्योरी होनी चाहिए कि बच्चा इजीली वन या टू टेबल स्पॉन जितना भी वो खाना चाहिए वो उसे खा सके और वो जो भी प्योरी आ बना रहे हो प्योरी आ फुट जो भी उसे दे रहे हो आप उसे अमेसा फ्रेस फुट दीजिए क्योंकि fresh food का जो test होता है वो बहुत अच्छा होता है ऐसा नहीं है कि आप उसे store नहीं कर सकते उसके food को जो बना रहे हो आप चाओ तो काज के airtight container में उसे store भी कर सकते बट मेरा मानना ये है कि आप बच्चों को जब भी food दो आप उसे fresh food दो starting में तो at least क्योंकि जो fresh food होता है उसका test बहुत अच्छा होता है बेबी को में first time food दे रहे होते हैं तो अगर उसे test ही लगेगा तो वो जीली खाएगा उसे कोई problem नहीं होगी उसे उसके test में मज़ा भी आएगा तो आप उसे fresh food ही दीजिए आप जो बे उसे food दे रहे हो वो same food उसे 3D तक continuation में दीजिए क्योंकि अगर आप उसे 3D तक continuation में दोगे तो आप उसे easily identify कर सकते हो कि आपके बेबी को कोई problem नहीं होगी identify करने में कि आपके बेबी को उसे problem हो रही है यानि कि कोई allergy है या नहीं बट in case अगर आपने वो food सेम नहीं दे रहे हो आज कुछ दिया कल कुछ और दिया परसो कुछ और दिया तो ऐसे case में आपको problem होगी identify करने में कि आपके बेबी को किस food से allergy है इसलिए यह बूला जाते है कि जब भी आप अपने बेबी को food दो तो at least 3D's का circle follow करो कि आपके बेबी को उस food से allergy तो नहीं है ना अगर allergy नहीं है तो आप next food पे switch कर सकते हो next food जो भी आपको देना है अब उसके उपर switch कर सकते हो आपको कोई problem नहीं है and सबसे important चीज यह है जो आपको धान में रखने है कि जब भी आपने बेबी को food दो उससे पहले आप उसे breast milk मत कराओ at least two hour तक क्योंकि आपने अगर उसे breast milk करवाया होगा तो वो food नहीं लेगा नहीं उसे food में मज़ा आएगा क्योंकि जो उसकी भूक होती है यह बच्चों की भूक आप जानते है बहुत कम होती है वो छोटे सा पीट होता है उनका तो पीट तो अल्रीडी उनका भरा हुआ होगा तो food नहीं खाएगा और हम सोचेंगे कि वो food क्यों नहीं खा रहा है सायद उसको पसंद नहीं आया या फिर उसको कोई problem तो नहीं हो रही है बट उसका रीजन यह होगा कि उसने दूद पी रखा होगा तो उसका पेट भरा हुआ होगा तो वो कैसे खाएगा इसलिए आपको completely avoid करना है milk at least two hour पहले जब भी आप बच्चों कुछ भी खिलाओ milk मत पिलाओ उससे पहले उन्हें भूक होगी तो वो इजी लिखाएंगे और आपको भी problem नहीं होगी जब भी हम बच्चों को food देना start करते है सबसे man question जो हमारे mind में आता है यह होता है बच्चों को क्या-क्या दे और क्या-क्या नहीं दे कि हमारा बीबी उसे खा सके उसे उस खाने में मज़े आए तो हम बच्चों को generally fruits दे सकते हैं vegetables दे सकते हैं grains दे सकते हैं fruits में हम उन्हें apple की puree दे सकते हैं pear puree दे सकते हैं banana puree दे सकते हैं avocado puree दे सकते हैं mango की puree दे सकते हैं papaya puree दे सकते हैं even apple puree और pear puree तो आप एजी फॉस्ट फूट भी दे सकते हो, जो बच्चों को बहुत पसंद आता है, एपल की प्योरी, वेजी टेबल्स में आप उसे कैरट प्योरी दे सकते हो, पंपकिन प्योरी दे सकते हो, स्वीट पोटेटो प्योरी दे सकते हो, पोटेटो की प्योरी दे सकते हो, बी बच्चों को start भी कर सकते हो यज भर्ष्ट फूड ग्रेंस में आप मुँख डाल का पानी दे सकते हो राईस वाटर दे सकते हो रागी दे सकते हो रागी बहुत अच्छा source होता है अपने बच्चों को देने के लिए मैं पर्सनलि आपको कहूंगी भी आपको अपने बच्चों के खाने में रागी एड़ करने चाहिए रागी में काफी ज़्यादा केल्सियम और आइरन होता है जो बच्चों के लिए बहुत अच्छी होती है सेरलेक दे सकते हो सूजी की खीर दे सकते हो उपमा दे सकते हो मैं यहाँ पर परसनली आप लोगों को यह बताना चाहूंगे मैंने अपने बेबी को क्या दिया था मैंने अपने बेबी की स्टार्टिंग फ्रूट से कीती क्योंकि मेरा यह मानना है कि बेबी की स्टार्टिंग फ्रूट से करनी चाहिए क्योंकि जो fruit की sweetness होती है वो बच्चों को पसंद आती ही आती है और उसे वो अवैड नहीं करेंगे वो उसे test लेंगे नेक्स जी जो हम सोचते हैं वो यह सोचते कि अगर हमारी बेबी को इस food से allergy है तो हम इसका पता कैसे लगाएंगे कि हमारी बेबी को इस food से allergy है या नहीं आपने बेबी को जो भी food दिया है उसके बार में आपको यह notice करना है कि इस food की खानने के बाद आपके बेबी को constipation यानि कब्श की problem तो नहीं हो रही है ना या फिर उसे loose motion तो नहीं हो गए वामिट तो नहीं कर रहा है वो या फिर रैसेज यानि उसकी बोड़ी पर कहीं भी किसी भी पार्ट पर कुछ फुनसी यानि कि दाने दाने से तो नहीं होने लग गए अगर किसी भी फुट के खाने के बाद में इन में से कोई भी चीज आपको दिखाई देती है कि उसे किसी भी टाइप के कोई भी प्राब्लम हो रही है तो आप उस फुट को तुरंत स्टॉप कर दीजिए क्योंकि उस फुट से आपके बेबी को allergy है बेबी को जब भी अब हमें यह जानना है कि हमारे बेबी को क्या क्या नहीं दечकते हैं तो आप अपने बेबी को न만 चीनी नहीं दे सकते हो साहद connectingshi जब तक आपका बेबी एक शाल का नहीं आप अपने बेबी को नमक चीनी और सहद मत देजीए next question जो हमारे mind में होता है वो यह होता है कि हम बेबी को जो खाना दे रहे हैं उसके timing क्या रखे हैं और उसकी quantity कितनी होनी चाहिए timing हमेशा आपको morning का रखना चाहिए यानि की breakfast time सुबर morning में 9 a.m. से आप 11 a.m. तक कभी भी आप अपने बेबी को खाना दे सकते हो बट हाँ morning में ही दीजिए जो भी फूड आप अपने बेबी को दे रहे हो क्योंकि अगर आप morning में अपने बेबी को फूड देते हो तो आप easily आपके पास hold day होता है कि अपनी बेबी को उस फूड से allergy है या नहीं इस बात का पता करने के लिए आपके पास complete day होगा आप डॉक्टर के पास जा सकते हो अगर उसको कोई problem हो रही है तो अगर आप night में दोगे तो आपको problem हो सकती है identify करने में भी और बच्चियों को अगर problem होती तो आप उसे डॉक्टर के पास भी ले जाने में problem होगी इसलिए जब भी food तो आप morning का time ही चूच कीजिए and अब आता है quantity quantity आप एक या दो टेबल स्पून ही रखी है क्योंकि बच्चा भी छोटा है वो इतना ही लेगा हो सकता है बच्चा अगर ज्यादा ले तो आप उसे ज्यादा भी दी सकते हो कोई problem नहीं है बट हाँ एक या दो टेबल स्पून मिनिममम ले ही लेता है बीबी बट इन केस अगर आपका बीबी एक टेबल स्पून लेता है या फिर हाप ही लेता है तो भी कोई problem नहीं है उसे लेने रीजिए बट उसे force मत कीजिए कि हाँ और लो और लो हो सकते हैं थोड़ी देर बाद में आप फिर से ट्राइ कीजिए तब वो ले ही लेगा जिससे हमारे बेबी का solid खाने का टाइम इसटार्ट होता है हम ag parents बहुत ज्यादा excited हो जाते की अब हमारी बेबी को भूक लगेगी जब हम उसे कितने भी बार खाना दे सकते हैं अब हम हमारे बेबी को मोटा कर सकते हैं अगर वो पतला है तो अब तो हमारे पास चोई से कि हम उसे जो इच्छ वो दे सकते हैं बट ऐसा बिल्कुल भी नहीं है 6 month के बेबी को आप सिर्फ एक बार ही खाना दीज़े वो भी daytime में इसके बार में आप उसे formula milk या breast milk जो भी देते हो आप उसे वो दे सकते हो बट खाना सिर्फ उसे एक ही बार देना है वो भी morning में जब बेबी 7 month में आता है तब आप उसे दो बार दे सकते हो morning में और कोई भी स्नैक उसके खाने में एड़ कर सकते हो उससे पहले उसे एक बार ही दीजिए और उसे डे में आप जब भी भूख लगे आप ब्रेस्ट मिल्क या फॉर्मूला मिल्क जो भी आप देना चाहो वो आप दे सकते हो अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज इसे लाइक कीजिए कमेंट कीजिए और मुझे बताइए कि आपको ये वीडियो कैसा लगा है